नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Excel में कैसे स्टॉक मेंटेन करते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, जिसको यूज़ करके आप अपने बिजनेस का स्टॉक मेंटेन कर सकते हो, कितना आपका परचेज है, कितना सेल है, वो सारे रिपोर्ट को जनरेट कर सकते हो। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ऑलरेडी एक फॉर्मेट यहाँ पे बना के रखा है स्टॉक मेंटेन के ऊपर, जहाँ पे मैंने लिया है purchase, sales and stock report. तो यहाँ पे देखिए, परचेस के अंडर मैंने लिया है डेट, प्रोडक्ट्स और क्वांटिटी। मतलब कि जब भी कोई आइटम आप परचेस करोगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे डेट डालना है, उसके बाद प्रोडक्ट का नाम और उसके बाद आपको क्वांटिटी यहाँ पे ऐड करना है। और एकदम सेम ही आपको सेल्स में भी सेम ही काम करना है, डेट फिर प्रोडक्ट्स और क्वांटिटी को ऐड करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये सारे प्रोडक्ट को यहाँ पे ऐड किया है, ऐसा ही प्रोडक्ट आप यहाँ पे परचेस करोगे, प्रोडक्ट के नाम पे आपको परचेस में लिखना होगा और डेट आपको मेंशन करना होगा। एक एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ परचेस का। सबसे पहले मैं यहाँ पे डेट एंट्री करूँगा, इसके लिए मैं लिखूँगा equal today, first bracket open close लिख के अगर एंटर करेंगे तो आज का डेट यहाँ पे आ जाएगा। फिर मैं यहाँ पे प्रोडक्ट्स में क्लिक करूँगा और यहाँ पे एक चेक लिस्ट बनाऊँगा इन प्रोडक्ट्स के नाम के ऊपर। तो इसके लिए मैं जाऊँगा डेटा टैब। डेटा टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए डेटा वैलिडेशन नाम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अलाउ के अंदर से आपको लिस्ट चूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे लिस्ट को चूज़ किया। फिर नीचे देखिए यहाँ पे सोर्स देना होगा आपको, तो सोर्स बॉक्स में क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे इन प्रोडक्ट का नाम सिलेक्ट कर दूंगा। फिर एक बार ओके करेंगे और इसके साथ ही डेटा वैलिडेशन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। फिर यहाँ से मैं एकदम लास्ट तक ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा तो सारे सेल में डेटा वैलिडेशन ऐड हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे मैं एक बार आपको जूम करके दिखाता हूँ। जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए सारे प्रोडक्ट का नाम यहाँ पे शो हो रहा है। आप यहाँ से किसी भी प्रोडक्ट को चूज़ कर सकते हो। यहाँ पे परचेस के अंडर जो मैंने डेटा वैलिडेशन यहाँ पे प्रोडक्ट में ऐड किया है, वैसा ही फॉर्मूला मैं सेल्स में भी ऐड करूँगा। डेटा वैलिडेशन ऐड करने के लिए मैं इन सेल को सिलेक्ट करूँगा और इसको कॉपी करके एक बार वहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। जस्ट एक बार पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे नाम तो आ ही गया। इन नाम को अगर हम डिलीट भी करेंगे तो डेटा वैलिडेशन का प्रोसेस आपका यहाँ पे डिलीट नहीं होगा। देखिए आप एरो में क्लिक करोगे तो सारे प्रोडक्ट का नाम आपको यहाँ पे दिखाएगा। आप किसी भी प्रोडक्ट को यहाँ पे चूज़ कर सकते हो अपने इच्छा अनुसार। अब मैं यहाँ पे आपको सारे परचेस का जो डेटा है वो यहाँ पे ऐड करके आपको दिखाऊंगा। तो परचेस के फर्स्ट सेल में मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे लिखूँगा इक्वल सम इफ फिर मैं फर्स्ट ब्रैकेट ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे रेंज में मैं टोटल प्रोडक्ट का नाम यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा, मतलब नीचे तक जितना भी प्रोडक्ट हो सकता है या फिर आप ऐड कर सकते हो। फिर मैं इन सेल को फ्रीज करूँगा, इसके लिए मैं यहाँ पे प्रेस करूँगा F4 की। फिर मैं दूंगा एक कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे क्राइटेरिया देना है। क्राइटेरिया में जो फर्स्ट सेल है प्रोडक्ट का स्टॉक में, तो इन सेल को मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा। फिर दूंगा मैं एक कॉमा। कॉमा देने के बाद अभी सम रेंज में मेरा क्वांटिटी जो है, क्वांटिटी का शुरू से एकदम लास्ट तक इन सेल को मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा। फिर इनको भी मैं करूँगा फ्रीज, इसके लिए मैं प्रेस करूँगा F4 की। फिर मैं ब्रैकेट को क्लोज करूँगा। क्लोज करने के बाद एक बार एंटर प्रेस करूँगा। तो यहाँ पे देखिए अभी सैमसंग का परचेज ज़ीरो आ रहा है, क्योंकि मैंने अभी तक सैमसंग का कुछ भी प्रोडक्ट परचेज नहीं किया है, दैट इज़ वाई यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है। अब मैं यहाँ पे इन सारे सेल में सेम फार्मूला ड्रैग करके अप्लाई कर दूंगा। तो यहाँ पे फार्मूला ऐड हो गया है। और यहाँ पे देखिए मैंने परचेस में इंटेक्स में अगर कुछ परचेस करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे 70 पीस परचेस किया है, तो ऑटोमेटिकली स्टॉक रजिस्टर में परचेस में वो ऐड हो जाएगा। ये देखिए एकदम ऐसे ही मोटोरोला का कुछ मोबाइल अगर हम परचेस करते हैं तो यहाँ पे मैंने 25 पीस लिखा है, तो ऑटोमेटिकली देखिए मोटो में 25 ऐड हो गया है। मैं यहाँ पे फिर से इंटेक्स का परचेस करूँगा। मैंने यहाँ पे इंटेक्स को सिलेक्ट किया है और यहाँ पे मैं 30 पीस लिख दूंगा, तो ऑटोमेटिकली देखिए इन दोनों का एडिशन यहाँ पे ऐड हो जाएगा स्टॉक रजिस्टर में परचेस में। ये देखिए, तो आप यहाँ पे जो भी चीज़ परचेस करेंगे, मतलब परचेस में एंट्री करेंगे, तो ऑटोमेटिकली स्टॉक रजिस्टर में ऐड होता जाएगा। अब मैं यहाँ पे इन डेट को थोड़ा अपडेट कर दूंगा। जस्ट यहाँ पे क्लिक करके आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, तो सेम डेट यहाँ पे ऑटोफिल हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे सैमसंग को परचेस करूँगा और यहाँ पे जो क्वांटिटी आप लिखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली स्टॉक रजिस्टर में परचेस के अंडर अपडेट होता जाएगा। अब मैं यहाँ पे आपको सेम प्रोसेस फॉलो करके सेल रजिस्टर भी बना के दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डेट डालूंगा और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी प्रोडक्ट का नाम मैंने पहले ही ऐड किया हुआ है और यहाँ पे आपको क्वांटिटी लिखना होगा। तो जो भी चीज़ आप यहाँ पे अपने दुकान से सेल करेंगे तो वो आपको यहाँ पे ऐड करना है। और अभी हम सेल रजिस्टर को यहाँ पे ऐड करेंगे। तो मैंने परचेस का जो फॉर्मूला यूज़ किया है वैसा ही सेम प्रोसेस मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा सेल में। यहाँ पे फिर से मैं लिखूँगा इक्वल सम इफ, फिर मैं ब्रैकेट को ओपन करूँगा और यहाँ पे रेंज में प्रोडक्ट में जितने सारे सेल्स हैं इन सारे सेल को यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा। फिर मैं इसको फ्रीज करने के लिए F4 प्रेस करूँगा, फिर एक कॉमा देना होगा। कॉमा देने के बाद क्राइटेरिया में आपको जो फर्स्ट सेल है प्रोडक्ट का स्टॉक रजिस्टर में उसको आपको चूज़ करना है।
फिर एक कॉमा देंगे। कॉमा देने के बाद सेल्स में क्वांटिटी का जितना सारे सेल है इन सारे सेल को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसको फ्रीज करने के लिए F4 press करेंगे और ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए सेल में 10 आ गया है। तो मैंने सेल में मैंने सेल किया था सैमसंग का 10 प्रोडक्ट, तो इसीलिए सेल्स रजिस्टर में देखिए वहाँ पे 10 यहाँ पे दिखा रहा है सैमसंग का। ठीक है, अभी मैं यहाँ से बाकी सारे को स्क्रॉल करके फिलअप कर दूंगा। तो ये हो गया, बाकी सारे में अभी फार्मूला ऐड करना। तो मैं आपको यहाँ पे कुछ और प्रोडक्ट सेल करके दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे डेट को ले लिया। अब प्रोडक्ट को चूज़ करेंगे। आप कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे इंटेक्स को चूज़ किया और क्वांटिटी पे मैंने लिखा है 10, मतलब कि मैंने 10 पीस इंटेक्स का मोबाइल सेल किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो परचेस में मैंने पहले ही इंटेक्स का 70 और 30 मतलब कि कुल मिला के 100 मोबाइल को परचेस किया था। तो परचेस पे मेरा 100 मोबाइल दिखा रहा है और सेल्स में मेरा 10 दिखा रहा है, क्योंकि मैंने इंटेक्स का देखिए यहाँ पे 10 मोबाइल को सेल किया है। तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्टॉक बुक में ऐड होता जाएगा। जितने भी प्रोडक्ट आप यहाँ पे सेल या फिर परचेस करोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड होता जाएगा। अब मैं यहाँ पे आपको स्टॉक निकाल के दिखाऊंगा। तो स्टॉक निकालने के लिए परचेस से सेल को अगर हम माइनस करेंगे तो स्टॉक निकल आएगा। तो स्टॉक निकालने के लिए हम यहाँ पे सबसे पहले देंगे इक्वल साइन, फिर परचेस के फर्स्ट सेल में क्लिक करेंगे, माइनस साइन देंगे और सेल के फर्स्ट सेल में क्लिक करके इसको सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद करेंगे एंटर। एंटर प्रेस करने के साथ ही टोटल स्टॉक यहाँ पे आपको दिखाएगा। बाकी को कैलकुलेट करने के लिए आपको ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पे यूज़ करना है। तो ये देखिए टोटल परचेस से सेल को निकाल के जो स्टॉक है वो यहाँ पे दिखा रहा है। अब मैं आपको यहाँ पे रिमार्क्स में एक मैसेज ऐड करके दिखाऊंगा। अगर आपका स्टॉक बिलो 5 हो गया, मतलब कि 5 के नीचे अगर जाता है आपका स्टॉक रिपोर्ट, तो एक अलर्ट आएगा जहाँ पे लिखा होगा प्लीज़ अपडेट स्टॉक। तो उसको देख के आप अपने हिसाब से स्टॉक को अपडेट कर सकते हो। तो इस अलर्ट को ऐड करने के लिए मैं रिमार्क्स में जाके लिखूंगा equal if first bracket open करने के बाद मैं यहाँ पे स्टॉक के सेल को सिलेक्ट करूँगा लेस देन इक्वल 5। अगर 5 के नीचे जाता है फिर देंगे एक कॉमा और यहाँ पे आप अपना मैसेज टाइप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा प्लीज़ अपडेट स्टॉक, फिर इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज करेंगे, फिर एक कॉमा डालेंगे और यहाँ पे डबल कोट ऑन और ऑफ कर देंगे, फिर ब्रैकेट को क्लोज करके एक बार एंटर करेंगे।
एंटर करने के साथ ही देखिए यहाँ पे फॉर्मूला तो ऐड हो गया, लेकिन रिमार्क्स में कोई भी अलर्ट नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक में अभी तक पाँच या फिर पाँच के नीचे नहीं आया है स्टॉक पहले वाले सेल में, इसीलिए मेरा अलर्ट यहाँ पे नहीं आया है। अब मैं ये फॉर्मूला बाकी सेल में भी ड्रैग करके फिल कर दूंगा। फिल करने के साथ ही यहाँ पे देखिए जितने जितने सेल में ज़ीरो है तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली अपडेट योर स्टॉक दिखा रहा है। इसको मैं सिलेक्ट करके इसका साइज़ को थोड़ा छोटा कर दूंगा होम टैब से, फॉन्ट साइज़ को थोड़ा छोटा कर देंगे तो ये देखने में अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा परचेस था 45 और स्टॉक में अभी मेरा 35 है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे रिमार्क्स में प्लीज़ अपडेट स्टॉक नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे बाकी सारे प्रोडक्ट मैंने परचेज नहीं किया है, ज़ीरो है, दैट इज़ वाई वहाँ पे वो अलर्ट आपको दिखा रहा है। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे सैमसंग के मोबाइल को फिर से एक बार सेल कर दिया और उसका मिनिमम क्वांटिटी मैं पाँच के नीचे अगर लेके जाता हूँ तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली अपडेट योर स्टॉक दिखाएगा। तो मैंने यहाँ पे डेट को ले लिया, फिर मैंने यहाँ पे सैमसंग को चूज़ कर दिया और मैंने यहाँ पे क्वांटिटी में थर्टी पीस और सेल कर दिया। तो यहाँ पे देखिए स्टॉक में मेरा ऑटोमेटिकली फाइव आ जाएगा और रिमार्क्स में प्लीज़ अपडेट स्टॉक अलर्ट आपको दिखाएगा। ये देखिए सैमसंग का टोटल मोबाइल मैंने परचेस किया था 45 पीस और मैंने सेल किया है 40 पीस और स्टॉक में अभी पाँच पीस मेरा है अवेलेबल, इसीलिए मेरे को यहाँ पे प्लीज़ अपडेट स्टॉक अलर्ट दिखा रहा है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो इन दोनों का स्टॉक अभी तक पाँच के नीचे नहीं आया, दैट इज़ वाई यहाँ पे कुछ अलर्ट नहीं आया है। मैं यहाँ पे आपको पूरा प्रोसेस वन बाय वन फिर से एक बार दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे सेमी डेट में पोको का दस फ़ोन परचेस करूँगा। तो मैंने यहाँ पे दस फ़ोन परचेस किया है। फिर मैं सेमी डेट में इसमें से पोको का ही सात फ़ोन सेल कर दूंगा। यहाँ पे मैं चूज़ करूँगा पोको और सात फ़ोन मैं यहाँ पे सेल कर दूंगा। तो सेल करने के साथ यहाँ पे ऑटोमेटिकली देखिए स्टॉक रजिस्टर में एक बार देखिए आप, दस फ़ोन मैंने परचेस किया था, इसमें से मैंने सात फ़ोन को सेल कर दिया और स्टॉक में मेरा अवेलेबल है अभी तीन, इसीलिए यहाँ पे अलर्ट आया है प्लीज़ अपडेट स्टॉक। तो ये प्रोसेस फॉलो करके आप अपना स्टॉक इजीली मेंटेन कर सकते हो एक्सेल में। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.